Hello guys, welcome to my channel Ram technical help. So guys, इस वीडियो के अंदर हम लोग जानने वाले हैं कि अगर आपको Microsoft Store लॉन्च करते वक्त या फिर आप जब उसको लॉन्च करते हो, स्टार्ट करते हो, तो आपको यहाँ पर एक एरर देखने को मिलता है, ठीक है। तो ये एरर आपको कैसे fix करना है, कैसे ये प्रॉब्लम आपको ठीक करना है, हम लोग इस वीडियो के अंदर Step by Step जानने वाले हैं। सो गाइज, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और पहली बार आए हैं, प्लीज़ सब्सक्राइब माई चैनल. ऐसी बहुत सारी वीडियो आपको यहाँ पर मिल जाएंगी, चाहे वो लैपटॉप, डेस्कटॉप, यूट्यूब या फिर किसी भी सॉफ्टवेयर में किसी भी टाइप का आपको कुछ भी प्रॉब्लम आ रहा है तो गाइज आपको यहाँ पर हर टाइप का वीडियो मिल जाएगा। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो इस वीडियो के अंदर हम लोग जानने वाले हैं कि how to fix pardon the interruption Microsoft store error. तो गाइज जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे हो, यहाँ पर हमारे windows 10 के अंदर ये एरर आ रहा है। तो इसको ठीक करने के लिए आपको कुछ मेथड, कुछ तरीके यूज करने हैं, जिनका यूज करने से आपका जो ये प्रॉब्लम है वो ठीक हो जाएगा। तो सबसे पहला मेथड क्या है, आपको जो आपका विंडोज है, windows 10 है जो आपका, उसका डेट और टाइम आपको सेट करना है, ठीक है। डेट और टाइम सेट करने के लिए आपको डेट और टाइम पर राइट क्लिक करके एडजस्ट डेट एंड टाइम पर जाना है और यहाँ पर गाइज आपको आपका जो टाइम जोन है, ठीक है, यहाँ पर आपका जो टाइम है वो सेट कर लीजिए, ठीक है। और यहाँ पर जो आप टाइम जोन यूज कर रहे हैं, जिस कंट्री में आप रहते हो उसके हिसाब से आपको यहाँ पर टाइम जोन सेलेक्ट करना है, ठीक है। अगर आप इंडिया में रहते हो तो ये, अगर आप दूसरी कंट्री में रहते हो तो आपको यहाँ पर ये आपका हिसाब से टाइम जोन सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद आपको सिंक नाउ पर क्लिक करना है, क्योंकि क्या होगा यहाँ पर ये क्लिक करने से आपका जो टाइम है, अगर आप इंटरनेट से कनेक्टेड हो तो आपका वो सिंक हो जाएगा, इंटरनेट का जो टाइम है, प्रॉपर टाइम, ठीक है। कहने का मतलब ये है कि आपका जो windows 10 है उसका डेट और टाइम आपको सेट करना है। पहला, पहला मेथड ये हो गया। दूसरे मेथड में आपको क्या करना है, अभी आपको डेट और टाइम आपका सेट हो गया है, अभी आपको क्या करना है, आपका जो इंटरनेट है उसको चेक करेंगे। तो उसके लिए आपको क्या करना है, जो आपका ये इंटरनेट का आइकन है इस पर राइट क्लिक करके open network and internet setting पर आपको जाना है। ओके, यहाँ पर आने के बाद आपको ईथरनेट पर क्लिक करना है, चेंज अडेप्टर ऑप्शन यहाँ पर आपको क्लिक करना है। नेटवर्क अडेप्टर आपका यहाँ पर दिख जाएगा, राइट क्लिक करना है इसके ऊपर और प्रॉपर्टीज के अंदर आपको जाना है। यहाँ पर गाइज आपको वर्जन 4 जो ये है इंटरनेट प्रोटोकॉल वर्जन 4, ये सिलेक्ट करना है और प्रॉपर्टीज पर क्लिक करना है। यहाँ पर गाइज अगर आपने कोई भी आईपी यहाँ पर दे के रखा है, क्योंकि क्या होता है हम लोग जब आईपी डालते हैं समहाउ वो इनकरेक्ट होता है, तो आपको क्या करना है, यहाँ पर ऑटोमेटिक वाले चेकबॉक्स दोनों चेक करने हैं और ओके कर देना है, ठीक है। यहाँ पर, और इसको भी आप क्लोज कर दीजिए। यहाँ पर हो गया हमारा इंटरनेट अभी वर्क कर रहा है। ओके, अभी इसके बाद आपको क्या करना है, थर्ड मेथड में आपको क्या करना है, स्टार्ट बटन पर आपको करना है क्लिक। ओके, सेटिंग्स के अंदर आपको जाना है।
यहाँ पर गाइज आपको नेटवर्क एंड इंटरनेट का एक ऑप्शन मिल जाएगा, ठीक है। यहाँ थोड़ा नीचे की तरफ करेंगे और नेटवर्क एंड इंटरनेट यहाँ पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर गाइज हम लोग चेक करेंगे कि कहीं हम लोगों ने अपने विंडोज़ 10 के अंदर वीपीएन या कोई प्रॉक्सी तो नहीं लगा के रखा है, तो वीपीएन पर क्लिक करना है आपको और यहाँ पर इनको बंद कर दीजिए, इन दोनों को बंद कर दीजिए। हमारा कोई भी वीपीएन यहाँ पर ऐड नहीं है, अगर ऐड है तो उसको रिमूव कर लीजिए, ओके। और यहाँ पर आपको प्रॉक्सी पर क्लिक करना है। प्रॉक्सी पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर ऑटोमेटिकली डिटेक्ट सेटिंग्स ये मिल जाएगा और यूज सेटअप स्क्रिप्ट। अगर आपने यहाँ पर स्क्रिप्ट के अंदर कोई भी एड्रेस दे के रखा है, जैसे कि मैं यहाँ पर आपको दिखाने के लिए एक आईपी एड्रेस डाल देता हूँ, ठीक है। मान लो ये आईपी है आपका, तो गाइज आपको क्या करना है, इसको ऑफ करके रखना है। प्रॉक्सी अगर आप यूज कर रहे हो तो आपको ये यहाँ पर इसको बंद कर दीजिए। तो यहाँ पर, यहाँ पर ये ऑटोमेटिक रख सकते हैं आप, इसको डिसेबल भी कर सकते हैं, ओके। यहाँ पर आपको मैनुअल प्रॉक्सी सेटअप, यहाँ पर ये वाला सर्वर अगर आपने डाल के रखा है, ठीक है, इसको यूज ए प्रॉक्सी सर्वर अगर आपका यहाँ पर इनेबल्ड है और कोई भी आईपी आपने यहाँ पर दे के रखा है, ठीक है, ये भी चेक करना है आपको कि यहाँ पर कोई गलती से हम लोगों ने कोई आईपी तो नहीं दे के रखा। तो यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, जैसे कि मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ, यहाँ पर अगर आपका कुछ ऐसा रहा होगा तो यहाँ पर कुछ ऐसा रहेगा आपका आईपी, तो उसको आप बंद कर दीजिए, यूज ए प्रॉक्सी सर्वर, इसको बंद कर दीजिए। ये दोनों आपकी ऑफ रहनी चाहिए सेटिंग, ओके, ये भी और ये वाली भी। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर ये आपकी दोनों सेटिंग होगी बंद, इसको कर दीजिए बंद पेज को। इसके बाद आपको फोर्थ मेथड में क्या करना है, यहाँ पर सर्च का एक ऑप्शन मिल जाएगा आपको, यहाँ पर आपको टाइप करना है services, S E R V I C E S dot M S C, okay, और एंटर प्रेस कर देना है कीबोर्ड से, या फिर आपको देखेगा ऊपर की तरफ आपको सर्विस का एक ऐप मिल जाएगा, राइट क्लिक करके रन एज एडमिनिस्ट्रेटर करना है आपको इसको, ओके, आपका सर्विस ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपको जाना है विंडोज अपडेट सर्विस के ऊपर, थोड़ा नीचे की तरफ आओगे तो आपको यहाँ पर विंडोज अपडेट का एक ऑप्शन मिल जाएगा, यहाँ पर क्लिक कर दीजिए, ओके, राइट क्लिक करना है इसके ऊपर और रिस्टार्ट कर दीजिए इस सर्विस को एक बार। ये हो गया आपकी सर्विस रिस्टार्ट। अगर यहाँ पर बंद है आपकी सर्विस, स्टॉप है, तो आपको क्या करना है, राइट क्लिक करना है और जाना है प्रॉपर्टीज के अंदर और यहाँ पर आपको सिलेक्ट करना है स्टार्टअप टाइप के अंदर ऑटोमेटिक। यहाँ पर अप्लाई बटन पर क्लिक करना है और ओके कर देना है इसको।
ठीक है, यहाँ पर आपकी सर्विस रनिंग में रहना चाहिए ये सर्विस। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर हम अभी माइक्रोसॉफ्ट की जो सर्विस है, जो आपका स्टोर है Microsoft Store, उसकी सर्विस को हम लोग चेक करेंगे यहाँ पर कि कहीं वो बंद तो नहीं है। तो देखिए यहाँ पर नीचे की तरफ यहाँ पर इसको एक्सपेंड कर देता हूँ, Microsoft Store इंस्टॉल सर्विस, यहाँ पर ये सर्विस आपको चेक करना है, ये रनिंग में रहना चाहिए आपका। राइट क्लिक करके रिस्टार्ट कर लीजिए इसको भी एक बार। ओके, हम लोगों ने ये सर्विस भी कर दी रिस्टार्ट, तो यहाँ पर रनिंग में रहना चाहिए आपका ये सर्विस। इसको बंद कर देंगे पेज को। ठीक है, अभी फिफ्थ मेथड के अंदर आपको क्या करना है, स्टार्ट बटन पर आपको क्लिक करना है, रन पर जाना है आपको। यहाँ पर गाइज आपको टाइप करना है L U S R M G R dot M S C. हम चेक करेंगे कि जो हमारा यूजर है जिससे हम Login है विंडोज 10 के अंदर, उसको एडमिनिस्ट्रेटर राइट्स हैं या नहीं है। तो यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपको यूजर्स के अंदर जाना है। ठीक है, यूजर्स पे डबल क्लिक कर दीजिए इसके ऊपर। तो हमारा यूजर ये है धीमान डब्ल्यू वन जीरो। ओके, यहाँ पर इस यूजर से हम लोग Login है। कैसे पता करोगे, स्टार्ट बटन पर क्लिक करना है, यहाँ पर माउस लेके जाओगे तो आपका यहाँ पर यूजर दिख जाएगा आपको। ठीक है, सेम एज इट इज आपको विंडोज 11 के साथ भी कर सकते हैं। राइट क्लिक करना है इसके ऊपर, प्रॉपर्टीज के अंदर आपको जाना है, मेंबर्स ऑफ पर आपको क्लिक करना है, ये टैब पर क्लिक कर दीजिए। यहाँ पर गाइस आपको क्या करना है, आप एडमिनिस्ट्रेटर राइट्स हैं आपको, बट हम लोग एक सर्विस और ऐड करेंगे। ऐड बटन पर क्लिक करना है, एडवांस के अंदर आपको क्लिक कर देना है ये बटन के ऊपर। ओके, फाइंड नाउ पर आपको अभी क्लिक करना है। यहाँ पर गाइज आपको क्या करना है, सिलेक्ट करना है एक्सेस कंट्रोल ये वाला और सेकंड वाला ऑप्शन, ये दोनों के दोनों आपको सिलेक्ट करने हैं। कैसे करोगे, कंट्रोल का एक ऑप्शन होगा कीबोर्ड पर, दोनों को, अ, प्रेस करके दोनों सिलेक्ट कर लीजिए। ये दोनों के दोनों हमारे यहाँ पर सिलेक्ट हो चुके हैं। अभी ओके कर दीजिए इनको, यहाँ पर ये आ जाएंगे, ओके कर दीजिए। यहाँ पर बोल रहा है कि administrator is already added in list, तो यहाँ पर ऑलरेडी एडिड था तो इसलिए ऐड नहीं किया, सिर्फ एक सर्विस ऐड कर दी। अप्लाई कर दीजिए इसको, अभी ओके कर दीजिए। ठीक है, ये हो गए आपके एडमिनिस्ट्रेटर राइट्स इस यूजर को। ओके, तो ये भी आपको जरूर कर लेना है। अभी इसको कर देंगे विंडो को बंद। अभी आपको स्टार्ट बटन पर राइट क्लिक करके सेटिंग्स के अंदर जाना है। यहाँ पर गाइज आपको ऑप्शन मिल जाएगा।
अपडेट एंड सिक्योरिटी का, यहाँ पर क्लिक कर दीजिए। इसके ऊपर आपको यहाँ पर क्या करना है, जो आपका विंडोज़ 10 है उसको यहाँ पर अप टू डेट करना है। अप टू डेट कैसे करना है, यहाँ पर जितने भी अपडेट्स हैं ये सभी के सभी आपको इंस्टॉल कर लेने हैं आपके विंडोज़ 10 के अंदर। अगर आपको ये कैसे इंस्टॉल करते हैं ये नहीं पता है तो इसके लिए ऑलरेडी मैंने एक वीडियो बना के रखा है, आप जाके मेरे वीडियो लिस्ट के अंदर चेक कर सकते हो, या फिर मैं उस वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा, वहां से आप जाकर चेक कर सकते हो। अभी इसको कर दीजिए बंद, ठीक है। विंडोज अपडेट आपको कर लेना है। इसके बाद आपको नेक्स्ट मेथड के अंदर स्टार्ट बटन पर राइट क्लिक करके सेटिंग्स के अंदर आना है। यहाँ पर गाइस आपको क्या करना है, वापस से अपडेट एंड सिक्योरिटी के ऊपर जाना है और यहाँ पर आपको ट्रबल शूट का एक ऑप्शन मिल जाएगा, ठीक है। यहाँ पर, यहाँ पर क्लिक कर दीजिए। क्लिक करने के बाद आपको क्या करना है, एडिशनल ट्रबल शूटर का एक ऑप्शन मिल जाएगा इधर आपको, यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पर गाइज आपको क्या करना है, थोड़ा नीचे की तरफ आना है आपको और इस लिस्ट के अंदर आपको ढूंढना है Microsoft Store ऐप्स, ठीक है। थोड़ा नीचे की तरफ आएंगे तो यहाँ पर देखिए ये ऑप्शन आपको मिल जाएगा, इस पर क्लिक कर दीजिए, ठीक है। यहाँ पर इस पर क्लिक करेंगे और रन द ट्रबल शूटर ये वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। तो यहाँ पर डिटेक्ट कर लेगा जो भी प्रॉब्लम लगेगा इसको Microsoft Store के अंदर, तो यहाँ पर ये ऑटोमेटिकली डिटेक्ट कर देगा, उसको fix भी कर देगा। अगर fix नहीं होता है तो हम लोग नेक्स्ट स्टेप करेंगे। यहाँ पर आपसे बोल रहा है कि आप एक माइक्रोसॉफ्ट का, माइक्रोसॉफ्ट का जो अकाउंट है उसके साथ Login कर लीजिए आपके अकाउंट के अंदर। तो हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर नेक्स्ट बटन पर क्लिक करेंगे। रिस्टार्ट योर पीसी, आपका पीसी एक बार रिस्टार्ट कर लेना है आपको। इसके बाद जब ये पूरा कंप्लीट हो जाएगा तो अभी हम लोग करेंगे नेक्स्ट बटन पर क्लिक। अब यहाँ पर ये चेक कर लेगा कि क्या प्रॉब्लम है, यहाँ पर किस वजह से आपका Microsoft Store नहीं चल रहा है। तो गाइज यहाँ पर बोल रहा है कि जो Microsoft Account रिक्वायर्ड, तो आपको क्या करना है, माइक्रोसॉफ्ट का जो अकाउंट है उसके साथ Login करना है आपको Microsoft Store ऐप्स के अंदर, ठीक है। तो वो Login कैसे करना है हम लोग अभी जानेंगे आगे, इसको क्लोज कर देंगे, ठीक है। अभी आपको क्या करना है, इससे पहले आपको क्या करना है, स्टार्ट बटन पर राइट क्लिक करके रन के अंदर जाना है। वापस से आपको जाना है L user M G R dot M S C और ओके पर बटन पर क्लिक कर दीजिए। यूजर्स के अंदर आपको जाना है वापस से।
यहाँ पर गाइज हम लोग जो हमारा एडमिनिस्ट्रेटर यूजर है उसको इनेबल करेंगे। राइट क्लिक करके प्रॉपर्टीज के अंदर आ जाइए। अगर यहाँ पर अकाउंट इज डिसेबल्ड ये चेकबॉक्स चेक है तो इसको अनचेक कर दीजिए और यहाँ पर अप्लाई कर दीजिए, ओके कर दीजिए। राइट क्लिक करना है, वापस से सेट पासवर्ड कर लेना है। पासवर्ड आप अपनी मर्जी के हिसाब से यहाँ पर पासवर्ड सेट कर सकते हैं। तो हम लोग यहाँ पर एक पासवर्ड सेट कर लेते हैं, ठीक है, और ओके कर देंगे, इसको ओके कर देंगे, ठीक है। यहाँ पर हमारा एडमिनिस्ट्रेटर जो यूजर है वो बन गया है। अभी आपको एक बार रिस्टार्ट कर लेना है आपकी मशीन को। रिस्टार्ट बटन पर क्लिक कर दीजिए या साइन आउट भी कर सकते हैं। रिस्टार्ट कर लेंगे हम लोग इसको। तो हमारा यहाँ पर रिस्टार्ट होके आ चुका है। इस विंडो पर आप आ जाओगे, यहाँ पर आपको दो यूजर मिलेंगे, जो आपने पहले यूजर था और यहाँ पर जो हम लोगों ने अभी एडमिनिस्ट्रेटर यूजर किया था, उस पर क्लिक करके यहाँ पर आप पासवर्ड डाल दीजिए उसका। तो यहाँ पर आप एडमिनिस्ट्रेटर यूजर से Login हो जाओगे, ठीक है। स्टार्ट बटन पर आपको क्लिक करना है, सेटिंग्स के अंदर आपको जाना है, ओके। इसके बाद गाइज आपको क्या करना है, यहाँ पर ऐप्स पर जाना है आपको और यहाँ पर ऐप्स एंड फीचर्स का ऑप्शन मिल जाएगा। यहाँ पर क्लिक करके थोड़ा नीचे की तरफ आना है और यहाँ पर आपको फाइंड करना है Microsoft Store. यहाँ पर देखिए मिल जाएगा, यहाँ पर क्लिक कर दीजिए। एडवांस ऑप्शंस के अंदर आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पर गाइज थोड़ा नीचे की तरफ आना है आपको और यहाँ पर आपको एक रीसेट का ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पर इस पर क्लिक कर दीजिए, ठीक है, रीसेट, ओके। यहाँ पर आपका चेकबॉक्स चेक आ गया है, मतलब आपका रीसेट हो गया आपका जो Microsoft Store की जो सर्विस है, ठीक है। ऐप्स वो एक बार रिस्टार्ट हो चुका है, इसको बंद कर दीजिए अभी। इसके बाद आपको क्या करना है, नेक्स्ट मेथड के अंदर हम लोगों ने कुछ कमांड यहाँ पर लिखी हैं। ये कमांड आपको मैं डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा, वहां पर आप जाकर यूज कर सकते हैं। तो हम लोग क्या करेंगे, one by one command run करेंगे। इसको कॉपी कर लेते हैं, राइट क्लिक करके इसको कंट्रोल सी, ठीक है, यहाँ पर ये कॉपी हो चुका है। अभी आपको पावर सेल ओपन करना है, स्टार्ट बटन पर या फिर सर्च पर जाकर आप यहाँ पर टाइप कर दीजिए power P W P O W E R power shell, Windows power shell. ये देखिए यहाँ पर ये दिख जाएगी। राइट क्लिक करना है इसके ऊपर आपको और रन एज एडमिनिस्ट्रेटर करना है। ये पावर सेल आपका ओपन हो जाएगा। थोड़ा वेट करेंगे और यहाँ पर राइट क्लिक करके वो पेस्ट हो जाएगा। जैसे ही राइट क्लिक करोगे ऑटोमेटिकली यहाँ पर पेस्ट हो जाएगा। एंटर प्रेस कर दीजिए कीबोर्ड से। ये हमारा एक पहला कमांड रन हो चुका है। अभी सेकंड कमांड रन करना है आपको। ये कमांड हम लोग कंप्लीट कॉपी कर लेंगे, ठीक है, यहाँ से यहाँ तक कंट्रोल सी कर लिया हम लोगों ने और यहाँ पर राइट क्लिक करके एंटर प्रेस कर देंगे कीबोर्ड से।
तो ये दोनों कमांड आपको रन कर लेना है। ये हमारी दोनों कमांड रन हो चुकी हैं, इसको बंद कर देंगे अभी। अभी जो हम लोगों को साइन इन करना है उसके अंदर जाना है। साइन इन कैसे करना है, यहाँ पर जाइए स्टार्ट बटन पर और एक बार रिस्टार्ट कर लीजिए एक बार आपके सिस्टम को। रिस्टार्ट करना यहाँ पर बहुत ज़रूरी है, ये कमांड रन करने के बाद। इसके बाद हम लोग अपना साइन इन करेंगे। यहाँ पर एडमिनिस्ट्रेटर यूजर से ही आपको Login करना है वापस से, बाद में अपना यूजर आप चेक कर सकते हो, यूज कर सकते हो। स्टार्ट बटन पर या फिर सर्च के अंदर जाकर यहाँ पर टाइप कर दीजिए Microsoft Store, ये देखिए यहाँ पर दिख जाएगा। ठीक है, यहाँ पर क्लिक कर दीजिए इसके ऊपर, तो आपको यहाँ पर ये एरर अभी दिखेगा। इसको हम लोग अभी हट, आ, यहाँ से करेंगे, रिमूव करेंगे। यहाँ पर अपडेट करने से पहले आपको क्या करना है, इसको जूम कर लेंगे, जूम इन कर लिया। साइन इन का एक ऑप्शन मिल जाएगा आपको ऊपर की तरफ, साइन इन पर क्लिक कर दीजिए। अगर आपका Microsoft Store मतलब जो माइक्रोसॉफ्ट है उसका अगर यूजर है तो उसको Login कर लीजिए, अगर नहीं है तो आप क्रिएट वन पर क्लिक करके एक नया यूजर बना सकते हैं। तो मैं क्या करता हूँ, माइक्रोसॉफ्ट का मेरे पास यूजर है तो मैं उसके साथ Login कर लेता हूँ। यहाँ पर आईडी डाल दूंगा। यूजर कैसे साइन इन करना है इसके लिए भी मैंने ऑलरेडी वीडियो बना के रखा है, आप वहाँ पर जाके चेक कर सकते हैं Microsoft Store के अंदर अगर आपको यूजर आईडी बनाना है तो। यहाँ पर पासवर्ड एंटर कर देंगे हम लोग अभी। ओके, साइन इन कर देंगे इसको। नेक्स्ट बटन पर क्लिक कर देना है आपको। वेट करेंगे, तीन डॉट दिख जाएंगे आपको। यहाँ पर सेटिंग्स पर आ जाना है आपको। यहाँ पर गाइज आपको अपडेट ऐप्स एंड ऑटोमेटिकली ये इनेबल रहना चाहिए आपका, अगर डिसेबल है तो इसे इनेबल कर लीजिए। ठीक है, ये सभी सेटिंग्स आपके सेम एज it is रहना चाहिए, देख लीजिए आप एक बार, सेम एज it is आपकी रहेंगी ये सेटिंग। ओके, और इसको बंद कर देंगे या फिर बैक चले जाएंगे, बैक आ जाइए। यहाँ पर अभी आप अपडेट नाउ पर क्लिक कर दीजिए। यहाँ पर थोड़ा टाइम लगेगा आपका और यहाँ पर ये ऑटोमेटिकली अपडेट हो जाएगा और रिलॉन्च हो जाएगा अपने आप। देखिए यहाँ पर नीचे भी आप just got updated check it out, यहाँ पर ये आ भी गया है और जो आपका Microsoft Store के अंदर है वो Login भी हो गया है। जो एरर आपको आ रहा था पहले वो अभी नहीं आ रहा है, तो हम लोग इसको बंद कर देंगे। इसको एक बार लॉन्च करेंगे वापस से, सर्च के अंदर जाके Microsoft Store यहाँ पर क्लिक कर देंगे तो वापस से हम लोगों को वो एरर नहीं आया है और हमारा जो Microsoft Store है, ऐप है, वो लॉन्च भी हो चुका है। तो गाइज बहुत सारे लोगों को एक प्रॉब्लम भी आता है, एक्सेस डिनाई बोलता है उनको जब आप अपडेट नाउ पर क्लिक करते हैं।
एक्सेस डिनाइड। तो ये प्रॉब्लम आप कैसे ठीक कर सकते हैं? तो वही आपको एडमिनिस्ट्रेटर यूजर से Login करना है आपके इसके साथ, ठीक है, जो हम लोगों ने अभी एडमिनिस्ट्रेटर यूजर से Login किया था वैसे ही करना है आपको, तो उसके बाद आपको ये प्रॉब्लम नहीं आएगा। सो आई होप आप समझ गए होंगे कि अगर आपको Microsoft Store लॉन्च करते वक्त या ओपन करते वक्त एरर आ रहा है उसको आपको कैसे ठीक करना है। अगर आपको ये मेरा वीडियो अच्छा और हेल्पफुल लगा है और इससे आपका प्रॉब्लम ठीक हो गया है तो please subscribe my channel, video को लाइक करना, शेयर करना, बेल आइकन दबाना ना भूलेगा, ताकि जब भी मैं कोई वीडियो यूट्यूब पर अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुँच जाए। Thank you so much.